अगर आप दोस्तों 2024 या 2025 की शुरुआत में भाई गाड़ी खरीदने वाले तो भाई थोड़ा देर रुक जाना अगर आपकी गाड़ी इस लिस्ट के अंदर है, क्योंकि भाई उनके फेसलिफ्ट या कहे थोड़े से अपग्रेड भाई आने वाले हैं। तो भाई चलो बात कर लेते हैं टॉप एट गाड़ियों के बारे में जिनके फेसलिफ्ट भाई ज़्यादातर भाई 2024 में आ जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं एम जी हेक्टर की। जी हाँ दोस्तों, एम जी हेक्टर में आपको फिजिकली यहाँ के एक्सटीरियर में कुछ ज़्यादा डिज़ाइन चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ ग्रिल में थोड़े से ट्वीक मिल सकते हैं। इसके अलावा जो इसमें इंजन होगा पेट्रोल का, जी हाँ दोस्तों, वो ना भी इथेनॉल के मतलब कि ना जो लेटेस्ट नॉर्म्स आने वाले हैं, इथेनॉल मतलब ज़्यादा ऐड होगा, वो वाला इनका पेट्रोल वाला इंजन भाई 1.5 लीटर वाला मीट नहीं कर पाएगा, इसलिए उसके लिए ना थोड़ा सा इसमें अपग्रेड किया जाएगा या फिर एक न्यू जनरेशन का इंजन भाई इसमें ऑफर कर दिया जाएगा, जो कि भाई चाइना में ही बनाया गया है, एकदम न्यू वाला। अगली गाड़ी का जो फेसलिफ्ट आने वाला है वो भाई एक गाड़ी नहीं दो गाड़ी हैं, इसी लिस्ट में मैं आपको डालने वाला हूँ एक ही बार में, आपकी मारुति की स्विफ्ट और डिज़ायर। जी हाँ दोस्तों, इनका सबसे पहले लॉन्च होने का बहुत बहुत ज़्यादा चांस है। ये करीब करीब भाई जुलाई के आसपास, मतलब इसी साल जुलाई के आसपास भाई ये लॉन्च हो सकती है। और बढ़िया बढ़िया जो बाहर लॉन्च हुई है स्विफ्ट भाई, आपको वैसा आपको सेम टू सेम भाई लुक देखने को मिलेगा, जिसमें आपको फ्रंट हेडलाइट काफ़ी तक चेंज मिलेगी, मतलब पहली शेप की है बस डिफरेंट थोड़ा बहुत है। इसके अलावा जो ग्रिल है एकदम न्यू ग्रिल मिलेगी और न्यू बम्पर भी मिलेगा आपको। डिज़ायर और स्विफ्ट में भाई बम्पर में काफ़ी हद तक मतलब डिफरेंस आपको देखने को मिल सकते हैं, मतलब थोड़े से अलग दिखेंगे इन दोनों को अगर आप भाई कंपेयर करोगे। पीछे के साइड आपको वही सेम टू सेम स्विफ्ट का जो बाहर वाला लुक है वैसे, डिज़ायर में आपको वही से उसी उसी शेप के थोड़े से आपके जो अभी लाइट्स आ रहे हैं टेल लाइट्स वैसे मिलेंगे, बस लिटिल बिट शेप थोड़ी सी चेंज होगी विच, और अंदर का जो डिज़ाइन है एलईडी लाइट्स का जलने का वो भी थोड़ा डिफरेंट हो सकता है। इसके अलावा इसमें जो इंजन है वो भाई बदल दिए जाएंगे। इसमें आपको 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर भाई पेट्रोल इंजन मिलेगा, जो कि पूरा का पूरा भाई नेचुरली एस्पिरेटेड रहने वाला है। और भाई इसके अलावा अगर हमारी इंडिया वालों की भाई किस्मत अच्छी रही तो भाई हाइब्रिड इंजन भी ऑफर कर दिए जाएंगे। तो मतलब कि अगर ये हाइब्रिड इंजन आ गए तो भाई ये स्विफ्ट इंडिया की सबसे सस्ती मोस्ट अफोर्डेबल हाइब्रिड कार भाई बन जाएगी, तो आप भाई और ज़्यादा माइलेज निकाल पाओगे। ऊपर से इंटीरियर भी दोनों का दोनों भाई चेंज होने वाला है, जो काफ़ी तक भाई बलेनो जैसा आपको देखने को मिल जाएगा। ये गाड़ी जो कि लगभग भाई मिड 2024 तक आ सकती है वो भाई एम जी की ग्लोस्टर। इसमें आपको जो फ्रंट डिज़ाइनिंग है काफ़ी तक भाई ट्वीक आपको देखने को मिल जाएगा। टेल लाइटिंग में भाई आपको जो आजकल चलता है ना कनेक्टेड टेल लाइट्स भाई वैसा कुछ आपको डिज़ाइन देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो इंटीरियर का भाई लेआउट है वो भी आपको थोड़ा अलग देखने को मिलेगा। और इसके अलावा जो इसका इंजन है डीजल टर्बो दो लीटर वाला वो तो भाई कंटिन्यू रहने ही वाला है। इसके अलावा जो इसके फीचर्स है वो तो भाई और ज़्यादा ऐड हो ही जाएंगे।
मारुति सुजुकी की एक और गाड़ी जो काफ़ी तक बजट फ्रेंडली के साथ साथ बढ़िया बड़े स्पेस दे देती है और हेडरूम तो भाई कमाल कर देती है, वो है भाई मारुति सुजुकी की वैगनार। जी हाँ दोस्तों, ये मिड 2024 तक भाई इसका Facelift आ सकता है और भाई इसको आप Facelift ही मान के चलो, मतलब कि एक्सटीरियर डिज़ाइन का भाई Facelift मान के चलो। फीचर्स आपको ज़्यादा कुछ ऐड होने को मतलब चांस नहीं है, एक दो फीचर चाहे ऐड हो सकता है आपका क्रूज कंट्रोल टाइप, मतलब अगर किस्मत रही तो। इसके अलावा जो स्टीयरिंग व्हील है वो भी आपको कुछ नया देखने को मिल सकता है जो आपकी आपकी बाकी गाड़ियों में आ रहा है। इसके अलावा जो इसका जो एक्सटीरियर डिज़ाइन है, फ्रंट में आपको नई ग्रिल देखने को मिलेगी, हेडलाइट भी आपको कुछ हद तक मतलब शेप देखने को मिल जाएंगे चेंज, वो भाई आपको मिलने हेलोजन ही वाले हैं। पिछली साइड आपको टेल एंड में भाई काफ़ी हद तक मतलब थोड़ा बहुत डिज़ाइन चेंज आपको देखने को मिल जाएगा, मतलब कि ये और ज़्यादा लगता है देखने में और अच्छी हो सकती है, क्योंकि अभी तो भाई ठीक ठाक ही लगती है। हाँ, शेप तो भाई वैसे रहने वाली है। Hyundai की तरफ से जैसे आपकी न्यू क्रेटा आ चुकी है, उसी तरीके से भाई Hyundai की तरफ से फेसलिफ्टेड अल्कज़ार भाई आ जाएगी जून 2024 तक। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी तक चांस है कि जून 2024 तक भाई Hyundai की अल्कज़ार भाई आ जाएगी। इसमें क्या चेंज आएंगे, एक तो भाई आपको क्रेटा जैसा फ्रंट लुक देखने को मिलेगा जिसमें आपको एलईडी डीआरएल भाई कनेक्टेड मिलेंगे फ्रंट वाले। इसके अलावा जो टेल लाइट है वो भी भाई काफ़ी तक कनेक्टेड रह सकती है जैसे आपकी न्यू वाली क्रेटा में आ रही है। और इंटीरियर का लेआउट आपको फुल टू फुल भाई क्रेटा जैसा देखने को मिलेगा जो आपकी न्यू वाली क्रेटा में आ रहा है। और एक दो फीचर भाई ज़्यादा मिल सकते हैं जैसे कि डैश कैम और हेड्स अप डिस्प्ले वगैरह। मेरे को लगता है ये सब चीज़ें, और कुछ अगर चाहे तो भाई कुछ लगता है अलग से भाई वो भी दे सकता है, कुछ Hyundai offer कर देगा अल्कज़ार को एक्स्ट्रा की तरफ से। और इंजन तो भाइयों सेम टू सेम रहने वाले हैं। वैसे आपको पता है पेट्रोल इंजन वैसे पहले चेंज हो गया था, उनका दो लीटर का आता था, उसको चेंज करके इन्होंने दे दिया था 1.5 लीटर का टर्बो पेट्रोल, जो भाई सेम पावर निकालता था पर छोटे कैपेसिटी का होने के कारण भाई बढ़िया सा माइलेज भी भाई निकाल के दे देता था। और 1.5 लीटर का टर्बो डीजल तो भाई है ही। अगली गाड़ी है महिंद्रा की X U V three double O, और उसको भाई बहुत ज़्यादा मेजर अपग्रेड मिलेगा। एक तो आपको इंटीरियर आपको full to full X V four hundred वाला मतलब आपको देखने को मिल जाएगा, जो आपको इलेक्ट्रिक वर्जन कहते हैं ना एक्स वी फोर डबल ओ, आपको पता है कि उसे एक लेटेस्ट अपग्रेड मिला था इंटीरियर में, जिसमें आपको रेयर एसी वेंट्स, बढ़िया सी टच स्क्रीन, एकदम न्यू यूआई और न्यू टच वाली। इसके अलावा जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर था वो तो भाई एकदम में एकदम चेंज हो गया, मतलब एक्स you we seven hundred वाला मिल गया था। और भाई स्टीयरिंग व्हील तो भाई नया तो मिलने वाला ही है, same to same X U V सात सौ वाला। और भाई इसके अलावा जो एक्सटीरियर में डिज़ाइनिंग है, अगर आप इसके स्पाई शॉट्स देखेंगे तो आपको जो फ्रंट लुक है कुछ कुछ एक्स you we seven hundred जैसा दिख रहा है, और पीछे आपको कनेक्टेड टेल लाइट्स की भाई कुछ कुछ जो आपको हिंट है वो भी भाई आपको मिलने वाले हैं, जिसकी वजह से जैसे नेक्सॉन ने भाई तबाही मचा दी थी अपना बढ़िया सा Facelift ला के, वैसे ही भाई महिंद्रा भाई तबाही मचा देगा अपना एक्स वी तीन hundred X V three double O का Facelift ला के मार्केट में। इसके अलावा जो ट्रांसमिशन है उसमें लगता है डी सी टी ऑप्शन भाई ऑफर कर दिया जाएगा 1.2 लीटर पेट्रोल के साथ, टर्बो जी डी वाले इंजन के साथ, और इंजन तो भाई दोनों सेम है ही। अब भाइयों बात कर लेते हैं टाटा मोटर्स की। जी हाँ दोस्तों, टाटा की अल्ट्रोस का भाई रेसर एडिशन लगता है भाई काफ़ी हद तक स्पाइड हो चुका है, काफ़ी हद तक स्पाई शॉट्स आ चुके हैं और काफ़ी हद तक चांस है भाई ये शायद लॉन्च हो भी जाए। पर भाई मेरे को इससे एक परेशानी है कि ये वही same to same 1.2 litre के जो आपका अभी इंजन आ रहा है टर्बो पेट्रोल। मैं चाहता हूँ अभी ये ना आए, कर्व के बाद आए या कर्व से पहले आ जाए, तो उसका वो वाला इंजन है ना turbo G D I one point two litre का जो नया टाटा डेवलप कर रहा है वो वाला है, तब जाके भाई ये रेसर एडिशन सही में बनेगा। इसके अलावा जो फेस लिफ्ट है वो भी टाटा अल्ट्रोज़ का मिलेगा, पर भाई इसका ये चांस है कि एक्सटीरियर डिज़ाइनिंग में आपको कुछ खास चेंजेस नहीं देखने को मिलेंगे। इंटीरियर में आपको जो न्यू स्क्रीन्स हैं, जो आपको न्यू पंच में मिली थी, न्यू नेक्सॉन में मिलती, वैसी स्क्रीन आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और आपको आपका जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है वैसा आपको अल्ट्रोज़ में भाई देखने को मिल जाएगा। अल्ट्रोज़ का भाई फेसलिफ्ट आ रहा है और टाटा पंच ईवी तो भाई आपके सामने लॉन्च हो चुकी है, तो भाई टाटा पंच पेट्रोल वाली को भाई फेसलिफ्ट क्यों नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, इसका जो एक्सटीरियर डिज़ाइनिंग है काफ़ी तक चांस है भाई ये चेंज होने ही वाला है। आपको जो एक्सटीरियर डिज़ाइन का जो फ्रंट है वो आपको काफ़ी तक भाई पंच ईवी की तरह मिलेगा, पर इसमें आपको जैसे नेक्सॉन पेट्रोल में मिलती है ना ग्रिल, वैसी वैसी कुछ एक पतली सी ग्रिल आपको देखने को मिल जाएगी। और उसमें जो फ्रंट के जो डी आर एल्स हैं वो भाई कनेक्टेड मेरे ख्याल से भाई नहीं होने वाले, सिर्फ साइड वाले आपको जो न्यू डी आर एल्स है पंच ईवी वाले वैसे आपको देखने को मिल जाएंगे। और जो हेडलाइट की प्लेसमेंट है वो तो भाई पहले से नीचे थी, पर इस बारी जो आपको पंच ईवी में जैसी प्लेसमेंट मिलती है, जैसा शेप मिलता है, एक आपको प्रोजेक्टर एलईडी टाइप वैसा आपको देखने को भाई मिल जाएगा। और साथ में दो फ्रॉग लैंप वाले तो भाई एलईडी वाले तो भाई है ही, मिलने वाले ही है। इसके अलावा जो नीचे से भाई एक बढ़िया सी स्किड प्लेट मिलेगी। साइड में आपको नए नए टाइप के भाई नए डिज़ाइन के एलॉय व्हील्स आपको देखने को मिल जाएंगे, वो भी भाई सोलह इंची ही रहने वाले हैं। और अगर आप रियर में जाओगे तो रियर में भाई कुछ खास चेंजेस नहीं मिलेंगे, same to same tail light और आपका जो नीचे का बम्पर है वो वहाँ पर आपको एक स्किड प्लेट जैसी फिनिश आपको देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा जो इंटीरियर है उसमें आपको एक आर्मरेस्ट मिलेगा जो जो आपको पेट्रोल में आता तो है पर वो इंडिविजुअल आता है। जो आपको फेस लिफ्ट है उसमें एक बड़ा सा सेंटर में मिलेगा, फ्रंट वाले की बात कर रहा हूँ, और पीछे तो भाई पहले से आता ही था। रेयर इवेंट्स भाई नहीं आने वाले, पर इसमें जो बढ़िया सी स्क्रीन आती है ना आपकी जो पंच ईवी में है वैसी आपको पेट्रोल में भाई देखने को मिल जाएगी। और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी काफ़ी तक चांस है कि भाई आपको पंच ईवी या कहे नेक्सॉन पेट्रोल जैसा देखने को मिल जाएगा। और उसकी वजह से भाई काफ़ी हद तक प्रीमियम भाई फील आने वाली थी पंच ईवी में जैसे मिल रही है वैसे भाई पेट्रोल में भाई मिल जाएगी। तो यही थी भाई आठ गाड़ियाँ जो कि भाई 2024 में, मोस्टली 2024 में भाई ये सारी गाड़ियों का भाई फेसलिफ्ट आने वाला है। और आपको लो आपको भाई इन सब के लिए भाई रुकना चाहिए आपकी ज़रूरत के हिसाब से। तो भाई अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर दो, और अगर आपका फ़ायदा सही में अगर फ्यूचर में जाके होगा तो भाई वापस आके सब्सक्राइब भी कर देना, अगर वापस नहीं है तो भाई अभी सब्सक्राइब कर दो। So be happy, be safe, bye.